Hello students, I am doctor Vinod Kamble. इस वीडियो से हम लोग फोर्थ चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, जो है forms of business organisation part one. इस पर्टिकुलर चैप्टर के अंदर हम लोग अलग अलग टाइप के प्राइवेट सेक्टर ऑर्गेनाइजेशंस के बारे में पढ़ने वाले हैं। ना सबसे पहले प्राइवेट सेक्टर ऑर्गेनाइजेशंस क्या होते हैं, तो जहाँ पे एक इंडिविजुअल या कुछ इंडिविजुअल्स मिलके कैपिटल कंट्रीब्यूट करते हैं, मतलब पैसा इन्वेस्ट करते हैं, उस बिजनेस के एक्टिविटीज को मैनेज करते हैं, सब चीज़ें वगैरह करने का, बाइंग सेलिंग वगैरह वो सब चीज़ें वो लोग करते हैं। और इनका ऑब्जेक्टिव जो होता है वो होता है प्रॉफिट अर्निंग करना, उसको प्राइवेट सेक्टर ऑर्गेनाइजेशन बोलते हैं। सो, जहाँ पे कुछ लोग इकट्ठा होते हैं, खुद का बिजनेस करते हैं और प्रॉफिट कमाने की ऑब्जेक्टिव रखते हैं, तो उसको हम लोग प्राइवेट सेक्टर ऑर्गेनाइजेशन बोलेंगे। ऐसे टोटल पांच टाइप के प्राइवेट सेक्टर ऑर्गेनाइजेशंस के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, जो है sole proprietorship, then partnership firm, joint Hindu family business, cooperative society, joint stock company. ऐसे हर एक को हम लोग डिटेल में पढ़ने वाले हैं। हर एक के हम लोग फीचर्स, मेरिट्स और डीमेरिट, मतलब एडवांटेज और डिसएडवांटेज, मतलब अलग अलग टाइप का बिजनेस करने की वजह से क्या हमको एडवांटेज मिलेंगे और क्या डिसएडवांटेज मिलेंगे, वो हम लोग ये पर्टिकुलर चैप्टर के अंदर पढ़ने वाले हैं। फिलहाल तो इस वीडियो के अंदर हम लोग सोल प्रोप्राइटरशिप के बारे में पढ़ेंगे कि सोल प्रोप्राइटरशिप क्या होता है और उसके फीचर्स क्या है। So let us start. सबसे पहले सोल प्रोप्राइटरशिप क्या होता है। नाउ यहाँ पे दो अलग अलग वर्ड है, एक है सोल और दूसरा है प्रोप्राइटरशिप। सोल का मतलब क्या होता है? सिंगल, मतलब इंडिविजुअल या अकेला। प्रोप्राइटरशिप का मतलब होता है ओनर, ओके, मतलब जिस बिजनेस का एक सिंगल या इंडिविजुअल ओनर होता है उसको हम लोग सोल प्रोप्राइटरशिप बोलते हैं। मतलब जिस बिजनेस को चलाने के लिए एक अकेला इंडिविजुअल होता है या एक अकेला इंडिविजुअल उस बिजनेस को चलाता है तो उसको हम लोग सोल प्रोप्राइटर बोलेंगे। इसका मतलब कि जिस बिजनेस को कैरी ऑन करने के लिए, कैरी ऑन करना मतलब क्या, चलाने के लिए एक सिंगल पर्सन की जरूरत होती है। मतलब वो अकेला इंसान ही क्या करेगा, वो बिजनेस में कैपिटल इन्वेस्ट करेगा, उस बिजनेस का सारा मैनेजमेंट वगैरह देखेगा, मतलब सब कुछ वो एक अकेला इंसान ही कर रहा है। सो, जहाँ पे एक अकेला इंसान होता है वो बिजनेस को कैरी ऑन करता है, चलाता है, उसको सोल प्रोप्राइटरशिप बोलेंगे। नाउ ये जो सिंगल पर्सन होता है उसी को बिजनेस का ओनर भी बोला जाता है because वो बिजनेस को ओन करता है। उसी को बिजनेस का मैनेजर भी बोला जाता है because वो बिजनेस की एक्टिविटीज को मैनेज करता है। और उसी को बिजनेस का कंट्रोलर भी बोला जाता है because वो बिजनेस को क्या करता है, कंट्रोल करता है। नाउ किस तरीके से बिजनेस का ओनर, मैनेजर और कंट्रोलर होता है, तो वो बिजनेस में अपना पैसा इन्वेस्ट कर रहा है। सो जो पैसा देता है उसको बिजनेस का ओनर बोलेंगे, इसके लिए ही ओन्स द बिजनेस. वो बिजनेस को मैनेज भी करता है, कैसे, तो बिजनेस को प्लानिंग करना कि भाई कौन से प्रोडक्ट रखने हैं, कितने प्राइस में बेचने हैं, सारे डिसीजन जो होते हैं वो खुद ही लेता है। ओके, सो प्लानिंग वो खुद कर रहा है। Then चीजें लाने का, उसको मैनेज करने का, उसको रखने का वगैरह सब चीजों को ऑर्गेनाइज करने का, इकट्ठा करने का काम जो होता है वो खुद करता है।
देन उसके यहाँ पे अगर वर्कर्स रहेंगे तो उनको ट्रेनिंग देने का, उनको काम बांट के देने का, ये सारा जो बिजनेस का मैनेजमेंट का पार्ट है जिसमें प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, ट्रेनिंग, ये सारा जो काम है वो खुद करता है। इसके लिए उसको बिजनेस का मैनेजर भी बोला जाता है और कंट्रोलर क्यों बोला जाता है। तो ये बिजनेस को क्या करता है, बिजनेस में अगर कुछ वेस्टेज वगैरह हो रहा है, बिजनेस में लॉसेस वगैरह हो रहे हैं, तो वो टाइमली एक्शन लेता है। टाइमली एक्शन का मतलब क्या होता है, वो सही समय पे एक्शन लेता है और वेस्टेज को कम करने की कोशिश करता है, लॉसेस को कम करने की कोशिश करता है, इसके लिए उसको कंट्रोलर भी बोला जाता है। ओके, सो ये एक इंडिविजुअल एंटरप्रेन्योर होता है। एंटरप्रेन्योर मतलब बिजनेसमैन होता है जो बिजनेस को ओन भी करता है, मैनेज भी करता है और कंट्रोल भी करता है। ओके, नाउ ये जो बिजनेस है ये काफी ओल्डेस्ट टाइप का बिजनेस है, मतलब काफी सालों से ये बिजनेस पाया जाता है और एकदम सिंपल है ये बिजनेस शुरू करना। ना ये बिजनेस के अलग-अलग नाम होते हैं, इसको हम लोग वन मैन बिजनेस भी बोल सकते हैं, इंडिविजुअल प्रोप्राइटरशिप भी बोल सकते हैं, इंडिविजुअल एंटरप्रेन्योरशिप, एंटरप्रेन्योरशिप का मतलब होता है business, and sole trading concern भी बोलते हैं, मतलब पॉपुलरली उसको सोल ट्रेडिंग कंसर्न बोलते हैं। अभी ये जो बिजनेस का ओनर होता है या ये बिजनेस करने वाला जो बिजनेसमैन होता है उसको क्या बोला जाता है, तो उसको सोल प्रोप्राइटर बोल सकते हैं या सोल ट्रेडर बोला जा सकता है। तो ये सोल प्रोप्राइटरशिप बिजनेस के अलग-अलग नाम है और ये सोल, अ, प्रोप्राइटरशिप बिजनेस करने वाले बिजनेसमैन के दो नाम हैं। ओके ना हम लोग कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिसमें सबसे पहले है स्मॉल रिटेलर। स्मॉल रिटेलर मतलब हमारे आजू-बाजू में, घर के आजू-बाजू में हम लोग देखते हैं कि छोटे-छोटे शॉप्स होते हैं जहाँ पे सब खाने पीने की चीज़ें, कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह या रोज़मर्रा की जो हमारी चीज़ें होती है, शैम्पू, सोप वगैरह, ये सब चीज़ें जो बेची जाती है उसको हम लोग स्मॉल रिटेलर बोलते हैं। तो वो, अ, सोल ट्रेडर का एग्जाम्पल हो सकता है। कोई भी फोटोग्राफर, ब्यूटिशियन, हेयर ड्रेसर या कोई भी प्लम्बर, ग्रॉसर मतलब जो ग्रॉसरी बेचने वाले, गेहूँ चावल बेचने वाले, बिल्डर मतलब जो बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन का काम करने वाले होते हैं। तो मोस्टली ये सारे जो बिजनेसेस ऐसे हैं जहाँ पे एक अकेला इंसान ही होता है। तो अगर वहाँ पे एक अकेला इंसान है, वो अकेला इंसान ही वो बिजनेस को चला रहा है, उस बिजनेस में कैपिटल कंट्रीब्यूट कर रहा है, बिजनेस को मैनेज कर रहा है, तो उसको हम लोग सोल ट्रेडर बोलेंगे। तो ये वही टाइप के बिजनेस है जहाँ पे मोस्टली एक अकेला इंसान ही वो बिजनेस को चलाता है। ओके ना अभी हम लोग देखते हैं डेफिनेशन। नाउ डेफिनेशन सबसे पहले हम लोग देखते हैं प्रोफेसर जे हैंसन का डेफिनेशन। इसी डेफिनेशन को मैंने यहाँ पे ग्राफिकली भी बताया हुआ ताकि आपको वो याद करने में इजी जाएगा। देखो क्या लिखा हुआ है प्रोफेसर जे हैंसन ने, sometimes known as one man business. ये जो बिजनेस है इसको वन मैन बिजनेस बोला जाता है। It is a type of business unit where one person is solely responsible. मतलब एक ही इंसान कुछ चीजों के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। कौन सी चीजों के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, तो प्रोवाइडिंग द कैपिटल, मतलब वही बिजनेस में कैपिटल लाता है। Bearing the risk of the enterprise, enterprise का मतलब होता है बिजनेस, बेयरिंग का मतलब होता है सहना। अभी बिजनेस में बहुत सारे रिस्क होते हैं, जैसे कभी-कभी आपको लॉस हो सकता है, आपका सेल कम हो सकता है, कस्टमर आपके प्रोडक्ट को डिमांड ही नहीं करते हैं, हम्म, या कभी-कभी आग लग सकती है, चोरी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है बिजनेस में, बहुत सारे रिस्क होते हैं। तो ये सारे बिजनेस के रिस्क को उठाने का या बिजनेस के रिस्क को सहने का जो काम होता है ये सोल ट्रेडर करता है। सो बेयरिंग रिस्क उसको बोलेंगे। And management of the business, जो मैंने आपको बताया कि प्लानिंग करने का, सब चीज़ों को इकट्ठा करने का, सबको ट्रेनिंग देने का, काम बांट के देने का, ये सारी जो चीज़ें होती है ये रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी होती है, उस एक इंसान की होती है। इसके लिए इसको सोल प्रोप्राइटरशिप बोला जाता है। सेम तरीके का डेफिनेशन प्रोफेसर जेम्स लोंडी ने बताया हुआ है, जो बोलते हैं sole proprietorship is an informal type of business owned by one person. मतलब ये एक इनफॉर्मल टाइप का बिजनेस है जिसका ओनर जो होता है वो एक अकेला इंसान होता है। ओके, तो ये सारी हम लोग ने इंट्रोडक्टरी पार्ट देखी अबाउट सोल प्रोप्राइटरशिप। तो आपको I hope समझ में आ गया कि जो बिजनेस एक अकेला इंसान चलाता है वही इंसान वो बिजनेस में कैपिटल भी लाता है, उसको मैनेज करने का काम करता है और बिजनेस को कंट्रोल भी करता है, तो उसको हम लोग सोल प्रोप्राइटरशिप बोलते हैं। एक इंसान वो बिजनेस में होना जरूरी है, तो उसको हम लोग सोल प्रोप्राइटर बोलेंगे। अभी हम लोग ये बिजनेस के फीचर्स देखते हैं। ओके, सो सबसे पहला फीचर है इंडिविजुअल ओनरशिप। मतलब ये बिजनेस जो होता है there is only one owner, एक ही ओनर होता है वो बिजनेस का। ओके, अभी ये ओनर जो होता है वो क्या करता है, तो बिजनेस में जो भी कैपिटल की जरूरत होती है, कैपिटल मतलब बिजनेस चलाने के लिए जो पैसा लगता है वो, तो सारा कैपिटल वो बिजनेस में क्या करता है, इन्वेस्ट करता है अकेले ही। दूसरा, बिजनेस के जितने भी असेट्स है, असेट मतलब कोई भी प्रॉपर्टी हो गई, फर्नीचर हो गया, रॉ मटेरियल हो गया, फिनिश गुड्स हो गए, ये सारे जो होते हैं ये इसके खुद के होते हैं। So he owns all the assets of the business. And business की जो भी लायबिलिटीज है, लायबिलिटी मतलब बिजनेस का कोई भी कर्जा वगैरह जो होता है, ओके, मतलब जैसे कि लोन वगैरह हमने लिया हुआ है बिजनेस का, वो सब चीजों के लिए ये खुद अकेला ही रिस्पॉन्सिबल होगा, उसको खुद को ही क्या करना है, वो लायबिलिटी को चुकता करना है। ओके, सो वो एक इंडिविजुअल ओनर होता है, वो अकेला ही बिजनेस का ओनर होता है जो बिजनेस में कैपिटल भी लाता है, सारे असेट भी उसके खुद के होते हैं और सारी लायबिलिटी जो होती है उसके लिए वो खुद ही रिस्पॉन्सिबल होता है। दूसरा है no sharing of profit and risk, या हम लोग लॉसेस बोल सकते हैं। नाउ ये बिजनेस जो होता है इसके अंदर किसी भी तरीके से प्रॉफिट और रिस्क का शेयरिंग नहीं होता है, because profit और रिस्क को शेयर करने के लिए हम लोग को दो लोगों की जरूरत होती है, दो या दो से ज्यादा लोगों की। पर यहाँ पे एक अकेला इंसान होने की वजह से किसी भी तरीके का प्रॉफिट का और रिस्क का शेयरिंग नहीं होता है, because there is no one else with whom he can share the profit and risk.
जो भी प्रॉफिट होता है बिजनेस में वो अकेला ही एंजॉय करेगा, ओके। और अगर बिजनेस में कुछ भी रिस्क हुआ, जो मैंने आपको थोड़ी देर पहले ही बताया कि आग लग गई या कस्टमर ने तुम्हारे प्रोडक्ट को डिमांड करना कम कर दिया या फिर तुम लोग को लॉस वगैरह होना शुरू हो गया, सेल्स कम हो गया, ये सारी जो रिस्क होते हैं वो अकेले को उसको क्या करना पड़ता है, बियर करना पड़ता है। सो उसके साथ प्रॉफिट और रिस्क शेयर करने वाला कोई भी होता नहीं है। तीसरा है self employment. Now self employment का मतलब क्या होता है कि जहाँ पे आप लोग खुद का बिजनेस एक शुरू करना चाहते हो। नाउ इसके पीछे का रीजन क्या होता है कि काफी बार अनएम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम होती है। हमारे इंडिया जैसे कंट्री में अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा होती है बिकॉज पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, नंबर ऑफ बिजनेसेस बहुत कम है, तो लोगों को जॉब नहीं मिलते, सो दे रिमेन अनएम्प्लॉयड। तो ऐसे लोग क्या कर सकते हैं, खुद का बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। और ये बिजनेस शुरू करने के लिए हम लोग को बहुत ही कम कैपिटल की जरूरत पड़ती है। सो सोल प्रोप्राइटरशिप जो है वो लोगों को क्या कर रहा है, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट दे रहा है। सेल्फ एम्प्लॉयमेंट मतलब क्या कि वो लोग खुद का बिजनेस शुरू कर सकते हैं कम से कम कैपिटल के साथ और खुद का लाइवलीहुड वो लोग अर्न कर सकते हैं। लाइवलीहुड का मतलब क्या होता है, रोजी रोटी। ओके, तो उनको अनएम्प्लॉयड रहना नहीं पड़ेगा या जबरदस्ती किसी के यहाँ पे काम नहीं करना पड़ेगा। वो खुद का सेल्फ एम्प्लॉयमेंट या खुद का बिजनेस, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट का मतलब ही होता है खुद का कुछ भी बिजनेस करना या खुद से कुछ भी करना। ओके, और ये बिजनेस में कैपिटल कम लगता है और अच्छा खासा आप अपना लाइवलीहुड अर्न कर सकते हो। ये जो बिजनेस होता है वो किसी भी इंडिविजुअल को एक सोर्स ऑफ इनकम अवेलेबल करके देता है। सोर्स ऑफ इनकम मतलब क्या, वो अपना खुद का अर्निंग जो है वो बिजनेस के थ्रू इजीली कर सकता है। ओके, तो इसके लिए ये बिजनेस जो है एक बेस्ट सूटेबल फॉर्म है सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के लिए, मतलब जहाँ पे हमको किसी और के यहाँ पे काम नहीं करना पड़ेगा या किस हम लोग को अनएम्प्लॉयड रहना नहीं पड़ेगा। सो जो भी सेल्फ एम्प्लॉयमेंट करना चाहते हैं वो लोग सोल प्रोप्राइटरशिप बिजनेस शुरू कर सकते हैं। Local market operations, now local market operations का मतलब क्या होता है कि ये बिजनेस जो होता है मोस्टली लोकल एरिया में चलता है। लोकल एरिया मतलब छोटे से एरिया में। इसके दो मेन रीजन होते हैं, एक तो है लिमिटेड कैपिटल। लिमिटेड कैपिटल मतलब इनके पास पैसा बहुत कम होता है। पैसा क्यों कम होता है? बिकॉज बेसिकली ये पैसा कहाँ से लाते हैं, तो खुद के सेविंग में से जो भी घर में बचा के रखा हुआ है, या अपने किसी फ्रेंड के पास से, रिलेटिव्स के पास से थोड़ा सा पैसा उधार लेते हैं, या बैंक के पास से लोन लेते हैं। ना यहाँ पे क्या होता है, इनके सेविंग्स बहुत ही कम होते हैं। दूसरा, फ्रेंड के पास से, रिलेटिव्स के पास से बोरो करने के लिए जाते हैं तो वो लोग भी क्या करते हैं, या तो थोड़ा सा पैसा देते हैं या तो वो लोग डिनाई कर देते हैं। बैंक के पास लोन मांगने जाते हैं तो बैंक सिक्योरिटी मांगती है, तो ऑब्वियसली इनका कैपिटल क्या हो रहा है, कम हो रहा है, लिमिटेड हो रहा है। और किसी भी बिजनेस को एक्सपैंड करने के लिए, बढ़ाने के लिए पैसे की जरूरत होती है, तो इनके पास लिमिटेड कैपिटल है।
दूसरा, मैनेजरियल एबिलिटी भी इनके पास बहुत ही कम है। मैनेजरियल एबिलिटी का मतलब क्या है? बिजनेस को चलाने के लिए जो नॉलेज की जरूरत होती है, जो स्किल की जरूरत होती है, प्रोफेशनल एजुकेशन की जरूरत होती है, उनकी इनके पास बहुत ही कमी रहती है। काफी बार ऐसे हो सकता है कि सोल प्रोप्राइटर जो है वो ज्यादा पढ़ा लिखा नहीं है, बिजनेस कैसे करना है उसका नॉलेज और स्किल उसको नहीं है। ओके, तो ये सब की वजह से क्या होता है, उसकी मैनेजरियल एबिलिटी कम हो जाती है। और कभी भी किसी भी बिजनेस को अगर हमको बढ़ाना है तो हमको पैसा और पैसे के साथ साथ मैनेजरियल एबिलिटी मतलब नॉलेज और स्किल की जरूरत होती है। ये दोनों भी चीजें इसके पास कम होने की वजह से ये अपने बिजनेस को लोकल एरिया में ही ऑपरेट करता है, छोटे से एरिया में ही चला सकता है। अभी जरूरी नहीं कि हमेशा हर एक बिजनेस जो होता है सोल प्रोप्राइटरशिप का वो लोकल एरिया में ही ऑपरेट हो, ऐसे कुछ एक्सेप्शनल केसेस भी हो सकते हैं जो अपने बिजनेस को नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पे भी लेके जा सकते हैं। मतलब वो लोग अपने बिजनेस को बड़े पैमाने में फैला सकते हैं अगर उनके पास कैपिटल हुआ, अगर उनके पास मैनेजरियल एबिलिटी हुआ तो। तो आप लोगों को अगर यहाँ पे ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है ट्रू एंड फॉल्स में कि ये लोग सिर्फ और सिर्फ लोकल एरिया में ही अपना बिजनेस करते हैं, तो दैट इज रॉन्ग। ओके, कुछ ऐसे लोग हो सकते हैं जो नेशनल और इंटरनेशनल मार्केट में भी अपने बिजनेस को एक्सपेंड कर सकते हैं if they are having sufficient capital and managerial ability. Okay, now next one is no legal status. Now legal status का मतलब क्या होता है? खुद की पहचान। ओके, खुद का एक separate status. Now sole proprietorship ये जो बिजनेस होता है इसका कोई भी सेपरेट लीगल स्टेटस नहीं होता है, इसकी खुद की अपनी पहचान नहीं होती है। कानून के नजरों में, in the eyes of law, sole trader मतलब जो बिजनेसमैन है वो और उसका बिजनेस मतलब जिसको सोल प्रोप्राइटरशिप बोलते हैं, ये दोनों को एक ही माना जाता है, ये दोनों भी एक ही है। ओके, तो यहाँ पे ये बिजनेस जो है इसका कोई भी अपना खुद का स्वतंत्र अस्तित्व होता नहीं है। ये बिजनेस जो होता है वो बिजनेसमैन के नाम से ही जाना जाता है, इसकी सारी एक्टिविटी जो होती है वो बिजनेसमैन के नाम से ही होती है, इसका अपना कोई भी एक अस्तित्व होता नहीं है। जैसे कि सपोज बिल दे रहे हो आप लोग, किसी को गुड्स बेचते हो तो बिल देते हो, तो बिल के ऊपर नाम जो होगा वो सोल ट्रेडर का ही होगा, क्योंकि बिजनेस का ऐसा अपना खुद का कोई भी पहचान नहीं है। ओके, तो यहाँ पे ये जो बिजनेस है इसका खुद का अपना कोई भी अस्तित्व नहीं है, कोई भी लीगल स्टेटस होता नहीं है। मिनिमम गवर्नमेंट रेगुलेशन, इस बिजनेस में गवर्नमेंट के रेगुलेशंस बहुत कम होते हैं, जो सबसे अच्छी बात है, बिकॉज गवर्नमेंट के रेगुलेशंस या गवर्नमेंट के जो भी रूल्स वगैरह होते हैं उसके वजह से क्या होता है कि कभी-कभी बिजनेस शुरू करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है, बिकॉज बहुत सारी फॉर्मेलिटीज करनी पड़ती है। पर ये बिजनेस में बहुत ही कम गवर्नमेंट रेगुलेशंस होते हैं।
जिसका पहला रीजन ये है कि ये बिजनेस का कोई भी सेपरेट एक्ट या लॉ नहीं है। मतलब लॉ और एक्ट का मतलब क्या होता है, हम लोग ने देखा कि अलग अलग टाइप के बिजनेसेस होते हैं, टोटल पाँच टाइप के देखे। बाकी सारे जो बिजनेस है उसके अपने अपने एक्ट है, वो हम लोग धीरे धीरे देखेंगे। एक्ट का मतलब क्या होता है? कानून। मतलब वो एक्ट के अंदर वो बिजनेस को कैसे फॉर्म करना है, मतलब सेटअप करना है, किस तरीके से वो बिजनेस को चलाना है, उसके सारे रूल्स या नियम लिखे रहते हैं। ओके, उस नियम के हिसाब से वो बिजनेस को चलाना होता है, अदरवाइज वो बिजनेसमैन को पेनल्टी लग सकती है। पर सोल प्रोप्राइटरशिप ऐसा बिजनेस है जिसका कोई भी एक्ट या कोई भी लॉ नहीं है। ओके, मतलब उसकी एक्टिविटीज को गवर्न करने वाला, एक्टिविटीज को कैसे करना है वो बताने वाला कोई भी यहाँ पे एक्ट और लॉ नहीं है। तो वो एक सबसे बड़ी चीज है, तो वो अपने हिसाब से बिजनेस को चला सकता है। दूसरा, इस बिजनेस को रजिस्ट्रेशन करना कंपलसरी नहीं है। नाउ रजिस्ट्रेशन करने में क्या होता है कि बहुत सारा पेपर वर्क करना पड़ता है, बहुत सारे पेपर सबमिट करने पड़ते हैं, उसमें हमारा टाइम, मनी और एनर्जी बहुत ज़्यादा वेस्ट होता है। काफ़ी सारे लोग बिजनेस इसके लिए नहीं करते हैं बड़े-बड़े, because उस बिजनेस का रजिस्ट्रेशन बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड होता है। बहुत सारे डॉक्यूमेंट सबमिट करने पड़ते हैं, बहुत सारे सर्टिफिकेट्स वगैरह हम लोग को लेने पड़ते हैं, तब जाके हमारा वो बिजनेस शुरू हो सकता है। तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना कंपलसरी नहीं है, तो वहाँ पे हमारा टाइम काफ़ी ज़्यादा बच रहा है। और फॉर्मेशन जो होता है बिजनेस का, मतलब बिजनेस को सेटअप करने के लिए बहुत ही कम लीगल फॉर्मेलिटीज वगैरह भी करनी पड़ती है, तो वो भी ज़्यादा नहीं होता है। तो इन सब चीज़ों की वजह से क्या होता है, बिजनेस को शुरू करना काफ़ी ज़्यादा ईजी हो गया है। लेकिन ये बिजनेस के अंदर कुछ टैक्स लॉ होते हैं। टैक्स लॉज का मतलब क्या होता है, कुछ टैक्सेस वगैरह पे करने होते हैं, वो उनको पे करने ही पड़ेंगे। और लेबर लॉ होते हैं। लेबर लॉ मतलब इनके यहाँ पे वर्कर्स काम करते हैं कुछ, तो वो वर्कर्स के लिए कुछ कानून होते हैं, वर्कर को कौन सी कौन सी चीजें अवेलेबल करके देनी है वगैरह, वो टैक्स लेबर लॉ जो होता है वो फॉलो करना पड़ता है। तो यहाँ पे टैक्स लॉ और लेबर लॉ जो होता है ये सोल प्रोप्राइटर को फॉलो करना पड़ता है। उसके अलावा यहाँ पे ना कोई एक्ट है सेपरेट, ना रजिस्ट्रेशन कंपलसरी है, और फॉर्मेशन के लिए जो लीगल फॉर्मेलिटीज जो होती है वो भी काफी ज्यादा होती नहीं है। ओके, तो ये बिजनेस का फॉर्मेशन काफी ईजी है, यहाँ पे गवर्नमेंट का रेगुलेशंस बहुत ही कम से कम होती है। और लास्ट वाला और सबसे इंपॉर्टेंट है अनलिमिटेड लायबिलिटी। नाउ सबसे पहले लायबिलिटी का मतलब क्या होता है? लायबिलिटी का मतलब होता है आर्थिक जिम्मेदारी। मतलब सपोज हमने किसी से उधार लिया है या कर्जा लिया है तो वो हमको रीपे करना है। ओके, तो यहाँ पे आप लोगों को एक चीज याद रखनी है कि सोल प्रोप्राइटर जो होता है या सोल ट्रेडर जो होता है उसकी लायबिलिटी अनलिमिटेड होती है। Now what do you mean by unlimited liability? तो उसकी जो बिजनेस प्रॉपर्टी होती है और पर्सनल प्रॉपर्टी होती है, इसमें कोई भी डिस्टिंक्शन, डिस्टिंक्शन मतलब कोई भी फर्क होता नहीं है।
Okay, इसको मैं और इजी तरीके से आप लोगों को समझाता हूँ। सपोज सोल ट्रेडर का जो बिजनेस है या सोल प्रोप्राइटर का जो बिजनेस है वो लॉस में चला गया, तो बिजनेस लॉस में जाने के बाद में वो क्या करेगा, अपनी बिजनेस प्रॉपर्टी को बेचेगा, क्योंकि उसको वो, अ, जो कर्जा है वो चुकता करना है, तो बिजनेस को बेचेगा। सपोज उसका बिजनेस चल, लॉस में चला गया, तो एक छोटा सा एग्जांपल बताता हूँ, दस हजार रुपये उसके ऊपर कर्जा हो गया, तो उसने बिजनेस की सारी प्रॉपर्टी बेच दी, सारा असेट वगैरह सब बेच दिया, और उसको सात हजार रुपये उसने रिकवर किए और उससे उसने वो सात हजार रुपये का कर्जा चुकता किया। अभी भी उसका तीन हजार रुपये का कर्जा बाकी है, तो तीन हजार रुपये का कर्जा वो कहाँ से रीपे करेगा, अपनी पर्सनल प्रॉपर्टी में से। मतलब घर में जो भी ज्वेलरी होगी या घर वगैरह जो होता होगा वो सब बेचना पड़ेगा या गिरवी रखना पड़ेगा और उसको अपना वो बिजनेस का लोन जो चुकता करना पड़ेगा। इसको बोलते हैं अनलिमिटेड लायबिलिटी, जहां पे उसके बिजनेस प्रॉपर्टी और पर्सनल प्रॉपर्टी में कोई भी फर्क नहीं होता है। वही मैंने यहाँ पे लिखा है देयर इज नो डिस्टिंक्शन, मतलब फर्क होना between business property and personal property. अगर बिजनेस असेट इनसफिशिएंट है, मतलब आपने, अ, मतलब बिजनेस प्रॉपर्टी बेची फिर भी आपको जितना चाहिए उतना पैसा नहीं मिला, तो आपको पर्सनल प्रॉपर्टी भी यहाँ पे बेचनी पड़ सकती है। ओके, तो that is a unlimited liability. So हमेशा याद रखना सोल ट्रेडर की लायबिलिटी जो होती है वो अनलिमिटेड होती है। बिजनेस प्रॉपर्टी कम पड़ती है तो पर्सनल प्रॉपर्टी को बेच के अपनी लायबिलिटी को रीपे करना पड़ता है उसको। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज लायबिलिटी के बारे में हम लोग याद रखना है हम लोग को। ना जो भी पॉइंट्स हम लोग ने यहाँ पे पढ़े इसमें से काफी सारे पॉइंट जो है आगे हम लोग को वापस से रिपीटेटिवली आने वाले, तो ये वीडियो को आपको बहुत अच्छे से सुनना है। ओके, सो यहाँ इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग ने देखा कि सोल प्रोप्राइटर क्या होता है, उसके फीचर्स क्या होते हैं। ये मेरे यूआरएल है जहां से मैंने इमेजेस ली है। Thank you students, please do like, share, comment and subscribe to my YouTube channel and also recommend my channel to your friends. We will meet in the next video.